दोस्तों, आज जो मैच है इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में है और ओडीआई है, जो कि यूपी में खेला जा रहा है लखनऊ में। और जो टाइमिंग है आपको डेढ़ बजे की है और बारिश हो रही है दो दिन से तो शायद बारिश भी आ सकती है। तो समझ लेते हैं प्लेइंग इलेवन। तो धवन है, शुभम गिल है, दोनों ओपनिंग करेंगे। श्रेयस अय्यर वन डाउन पे आएँगे। ईशान किशन और ऋतुराज गायकवाड़ दोनों में से कोई एक खेलेगा, नहीं तो राहुल त्रिपाठी यहाँ खेलेंगे, दोनों नहीं खेलेंगे। और उनके जगह पे शहबाज अहमद जो एक ऑलराउंडर है वो खेलेंगे। संजू सैमसन खेल सकते हैं, शार्दुल ठाकुर ही रहेंगे, दीपक चाहर खेलेंगे, कुलदीप यादव और रवि बिश्नोई में से कोई एक खेलेगा। अगर ये दोनों खेले तो अवेश खान का कम चांस है खेलने का, और मोहम्मद सिराज तो खेलेंगे ही खेलेंगे। अगर बात करें साउथ अफ्रीका की तो डिकॉक रहेंगे, ओपनिंग करेंगे मलान के साथ, और ये कैप्टन है बमुमा, तो ये रहेंगे। ये मैकराम बहुत अच्छे प्लेयर हैं, ये भी खेलेंगे। क्लासन खेल सकते हैं, नहीं तो इनके साथ कोई और भी आ जाएगा। और मिलर रहेंगे, फ्लोकाउ और डी पिटरियस, ये दोनों में से कोई एक खेलेगा। और केशव महाराज खेलेंगे और मार्कन जॉनसन भी खेलेंगे, नुगड़ी और राबाड़ा ये दोनों रहेंगे। तो एक दो चेंजेस इधर भी हो सकते हैं, नहीं तो मोस्टली यही रहेंगे। अब जान लेते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में। तो देखो, धवन बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका फॉर्म भी बहुत अच्छा है। शुभम गिल भी बहुत अच्छे फॉर्म में है अभी, और श्रेयस अय्यर ये भी बड़े प्लेयर हैं। तो, तो ये तीनों बहुत अच्छे हैं और तीनों को अपनी टीम में ज़रूर रखें। यहाँ से अगर राहुल त्रिपाठी खेलेंगे तो ये भी अच्छे फॉर्म में हैं, अच्छा खेलते हैं, तो आप इनको भी ले सकते हो ग्रैंड लीग में। शार्दुल, जो शार्दुल ठाकुर हैं ये ऑलराउंडर आपको रन भी बना के देंगे और विकेट भी लेके देंगे, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और दीपक चाहर का भी सेम है, रन भी बनाएंगे, स्टार्टिंग में बॉलिंग करते हैं और अच्छी विकेट निकालते हैं। कुलदीप यादव, रवि बिश्नोई दोनों अगर खेलेंगे तो अच्छा है, क्योंकि इंडिया में स्पिन स्पिन फ्रेंडली पिच होता है तो इनमें बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। मोहम्मद सिराज भी अच्छा करेंगे तो आप इनको भी ले सकते रखें। डिकॉक इंडिया के खिलाफ बहुत ही अच्छा खेलते हैं। उसके साथ साथ माकरम ये बहुत ही अच्छा इनका फॉर्म है इंडिया के खिलाफ। डेविड मिलर का तो आपको पता है, आगे लास्ट में तीस बॉल पे पचास रन साठ रन मार के चले जाते हैं। और ये फ्लुकाउ या डी पिटरियस में तो दोनों कोई भी एक खेले तो आप लो, क्योंकि विकेट भी लेते हैं और रन भी बनाते हैं। उसके साथ साथ केशव महाराज भी एक ऑलराउंडर हैं और ये जॉनसन भी एक ऑलराउंडर हैं, और ये दोनों बहुत ही अच्छे बॉलर हैं, राबाड़ा और निकड़ी, ये इंडिया के खिलाफ अच्छा विकेट निकालते हैं, तो ये दोनों को आप ले सकते हो। तो ये है आज की प्लेइंग इलेवन। और आपको एक घंटा पहले, आधा घंटा पहले जब टीम अनाउंस होगी तो उस पता चलेगा कि ओरिजिनल प्लेइंग इलेवन कौन है। उस टाइम पे हम आपको टेलीग्राम पे लिंक में बता देंगे कौन कौन खेल रहा है और किसको कैप्टन बनाना है।